नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मानव तस्करी के शक में फ्रांस में रोका गया प्लेन मुंबई पहुंच गया है। इसने 25 दिसंबर की शाम पेरिस के वाटरी एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी। यह मंगलवार सुबह चार बजे मुंबई एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। एक न्यूज एजेंसी ने करीब सुबह साढ़े चार बजे रिपोर्ट दी कि इस फ्लाइट से दो सौ छिहत्तर लोग लौटे हैं। फिलहाल भारत लौटने वाले यात्रियों की सही संख्या साफ नहीं हो पाई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इनमें ज्यादातर लोग पंजाब, गुजरात और साउथ इंडिया के हैं। पहले इस फ्लाइट के सोमवार दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर भारत आने की जानकारी दी गई थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ लोग देश वापसी नहीं करना चाहते थे, इस वजह से फ्लाइट के उड़ान भरने में देरी हो गई। इन लोगों ने फ्रांस में ही शरण देने की मांग की थी। दरअसल 22 दिसंबर को दुबई से निकारागुआ जा रहे भारतीय नागरिकों वाला विमान वाटरी एयरपोर्ट पर ईंधन भरने के लिए उतरा था। इस दौरान फ्रांस के अधिकारियों को सूचना मिली कि इसमें मानव तस्करी के पीड़ितों को ले जाया जा रहा है, जिसके बाद फ्लाइट को उड़ान भरने से रोक दिया गया था। पहले खबर थी कि इस प्लेन में 300 यात्री भारत आ रहे हैं, लेकिन देर रात टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि एयरक्राफ्ट में 303 यात्रियों में से 276 ही भारत लौट रहे हैं। करीब 25 भारतीय यात्रियों ने फ्रांस में शरण मांगी है और इन्हें पेरिस के special zone Charles de Gaulle airport पर उस जगह भेज दिया गया है जहां शरण मांगने वालों को रखा जाता है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।